जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का R.S News के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार मुंबई इंडियंस की टीम में सुरेश रैना को शामिल करने पर रोहित शर्मा का आया बयान, दी ऐसी बड़ी खुशखबरी कि जानकर पूरा देश उठा खुश। तो ऐसे में दोस्तों जानेंगे कि आखिरकार सुरेश रैना के ऊपर रोहित शर्मा ने क्या कंफर्मेशन देते हुए बड़ा बयान दिया, उसी के बारे में। तो आप सभी इस खबर को जानने के लिए बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों अगर आप भी सुरेश रैना के आईपीएल 2022 में शामिल होने पर खुश हो तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और दोस्तों आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट हमने रखा है बस मात्र 500 लाइक्स का, तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक करना। और अगर आप भी हमारे चैनल R.S News पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दबाइएगा, जिससे कि आपको क्रिकेट से जुड़ी तमाम जानकारियां और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि आईपीएल 2022 की नीलामी के बाद हर जगह इसी बात की चर्चा है कि आखिरकार सुरेश रैना को कौन सी टीम लेगी। हालांकि दोस्तों हम आपको बता दें कि ipl 2022 मेगा ऑक्शन में सुरेश रैना को किसी भी टीम ने नहीं लिया था, क्योंकि यहां पर सुरेश रैना का बेस प्राइस था 2 करोड़ रुपए और 2 करोड़ में खरीदने के लिए टीमें उनको तैयार नहीं थी, जिसके चलते सुरेश रैना आईपीएल 2022 के लिए अनसोल्ड रहे। तो वहीं हम आपको बता दें कि पहले तो ये कयास लगाए जा रहे थे कि चेन्नई सुपर किंग्स की टीम दूसरे फेज के मेगा ऑक्शन में सुरेश रैना को जरूर बाय कर लेगी और उन पर एक बड़ा दाव खेलेगी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर सुरेश रैना को चेन्नई सुपर किंग्स ने शामिल नहीं किया, जिसके चलते सुरेश रैना अनसोल्ड रहे थे। हालांकि हम आपको बता दें कि सुरेश रैना जैसा खिलाड़ी जो कि काफी लंबे समय से चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को सर्विस देता आया है और हमेशा ही बेहतरीन से बेहतरीन प्रदर्शन कर कर दिखाया, और बस मात्र पिछले सीजन में सुरेश रैना का बल्ला नहीं चला। बाकी अगर आप सीजन उठाकर देखोगे तो सुरेश रैना का हमेशा ही बेहतरीन प्रदर्शन चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से देखा गया। तो वहीं हम आपको बता दें कि चेन्नई सुपर किंग्स द्वारा सुरेश रैना को नहीं खरीदे जाने के बाद अब मुंबई इंडियंस सुरेश रैना पर एक बड़ा दाव खेलने की तैयारी में लग गई है। जी हां दोस्तों, आप सभी को जानकर हैरानी होगी कि सुरेश रैना आप सभी को अब आईपीएल 2022 का हिस्सा रहते हुए दिखाई देने वाले हैं और ये हम नहीं बल्कि खुद रोहित शर्मा ने सामने आकर बोला है। दरअसल रोहित शर्मा का बड़ा बयान आया है, जहां पर आईपीएल 2022 के मेगा ऑक्शन के बाद रोहित शर्मा ने सुरेश रैना पर कहा कि सुरेश रैना एक बेहतरीन खिलाड़ी है, उन्होंने चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से हमेशा ही बेहतरीन प्रदर्शन देकर टीम को जीत दिलाई है। हालांकि हमारी टीम में कुछ एक्सपीरियंस खिलाड़ियों की बेहद ही कमी है और रैना जैसे खिलाड़ियों को टीम में शामिल करना हमारा सौभाग्य होगा। हम चाहते हैं कि हमारी टीम ए वन बने और हर एक टीम को पछाड़ कर इस बार आईपीएल 2022 का खिताब हम जीते, भले ही हमें सुरेश रैना जैसे खिलाड़ियों को 2 करोड़ में खरीदना हो या फिर 10 करोड़ में, लेकिन हम रैना भाई जैसे खिलाड़ियों का सम्मान करते हैं और अपनी टीम को और भी ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए हर प्रयास करेंगे जिसकी हमें आवश्यकता होगी। तो वहीं दोस्तों आगे बात करते हुए मुंबई इंडियंस टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने कहा कि हम सुरेश रैना को अपनी टीम में भले ही एक प्लेयर की तरह शामिल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आईपीएल ऑक्शन में उनको किसी भी टीम ने नहीं चुना, लेकिन हमारा दाव ये है कि सुरेश रैना को हम मुंबई इंडियंस के फील्डिंग कोच के तौर पर चुने। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि सुरेश रैना को अपनी टीम में शामिल करने के लिए रोहित शर्मा ने कहा है और साथ में वो उनको फील्डिंग कोच अपनी टीम में चुनना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर सुरेश रैना किसी भी प्लेयर की तरह अब नहीं जा सकते, लेकिन अगर उनको टीम में शामिल करना है तो वो अपनी फील्डिंग कोचिंग टीम के लिए दे सकते हैं। हालांकि हम आपको बता दें कि सुरेश रैना अब ना तो बल्लेबाजी करते हुए आप सभी को दिखाई देंगे, ना ही गेंदबाजी और ना ही फील्डिंग करते हुए, लेकिन वो दूसरों को सिखाते हुए आप सभी को जरूर मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से दिखाई दे सकते हैं। लेकिन अब आपकी क्या राय है रोहित शर्मा द्वारा लिए गए इस स्टेप के बारे में, और आप रोहित शर्मा को इस स्टेप के लिए दस में से कितने नंबर देना चाहोगे? आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।